झारखंड विधानसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस ने रांची के डिबडीह सेलिब्रेशन हॉल में पदाधिकारियों के साथ अहम बैठक की। इस बैठक में कांग्रेस के संगठन महासचिव KC Venugopal, प्रदेश प्रभारी गुलाम अहमद मीर, पूर्व प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर, सीनियर ऑब्जर्वर सांसद गौरव गोगोई, सांसद सुखदेव भगत सहित कई नेता कार्यकर्ता मौजूद रहे। बैठक के दौरान KC Venugopal ने 25 सीटें जीतने का प्रदेश कांग्रेस को लक्ष्य दिया। साथ ही उन्होंने नेताओं को गठबंधन मजबूत करने के लिए टास्क भी दिया है। वहीं इस बीच टिकट कटने से नाराज कई नेताओं ने उनके सामने नाराजगी जताई। बैठक में टिकट बंटवारे में भेदभाव का आरोप लगाते हुए हंगामा किया गया। वहीं इधर सभी नेता एक एक कर अपने संबोधन कर रहे थे, लेकिन जैसे ही प्रदेश प्रभारी गुलाम अहमद मीर संबोधन करने पहुंचे तो सामने बैठे नेताओं ने हंगामा शुरू कर दिया। बात यही नहीं रुकी, जब पूर्व प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर मंच पर पहुंचे तो उन्हें बोलने नहीं दिया गया और हूटिंग शुरू हो गई। इसके बाद KC Venugopal जब संबोधन के लिए खड़े हुए तो फिर से पार्टी कार्यकर्ताओं द्वारा बात नहीं सुनने को लेकर नाराजगी व्यक्त की गई, जिसके बाद KC Venugopal ने संक्षिप्त संबोधन कर नाराज होकर बाहर निकल गए। यहां तक कि प्रेस कॉन्फ्रेंस होनी थी, लेकिन प्रेस कॉन्फ्रेंस भी नहीं हुई और संगठन महासचिव निकल गए। वहीं बैठक के बाद मीडिया से बात करते हुए Jharkhand प्रभारी गुलाम अहमद मीर ने कहा कि ये जो चुनाव संबंधित कमेटी बनी हुई है, जिसमें complaint committee, manifesto committee, social media committee होती है और कोऑर्डिनेशन वगैरह के लिए जो कमेटी होती है, उन सभी कमेटीज की समीक्षा के लिए हमारी बैठक थी। इसके अलावा दो घंटे अलग से Jharkhand के चुनाव के बारे में सारी चीजों पर चर्चा हुई। साथ ही कमेटी मेंबर्स के साथ संवाद कार्यक्रम हुआ, जिसमें सभी ने अपनी अपनी बात रखी। इसके बाद वेणुगोपाल जी ने सभी को संबोधित किया।
अरे सुनो तो आप, चुनाव संबंधित जो हमारी कमेटियां बनी हुई है, जिसमें कंपेन कमेटी होती है, मैनिफेस्टो कमेटी होती है, मीडिया, सोशल मीडिया और कोऑर्डिनेशन वगैरह के लिए जो कमेटियां हैं, और उन कमेटीज़ की समीक्षा के लिए आज जो हमारी बैठक थी, जो जनरल सेक्रेटरी ऑर्गेनाइजेशन ने ली, और उसके अलावा जो भी हमारी क्रीम लीडरशिप है, सबसे सीनियर लीडर्स है, उनके साथ ऑलरेडी दो घंटे Jharkhand के चुनाव के बारे में सारी चीज़ों पर चर्चा हुई। और उसके बाद यहाँ पर एक जो हमारी इन कमिटीज़ के मेंबर्स थे उनके सामने उन्होंने अपनी अपनी बात रखी, कमिटीज़ ने, ऑब्जर्वर्स ने अपनी बात रखी, जो हमारे स्पेशल डिप्लॉयड कोऑर्डिनेटर्स है उन्होंने एक अपनी बात रखी। तो वेणुगोपाल जी ने फिर अपना सबको संबोधित किया और एक हिसाब से कह सकते हैं कि ये इस चुनाव का एक पहला पड़ाव और इसको शुरुआत करने के लिए, एक कंपेन मूड में आने के लिए एक शुरुआत थी। इसके बाद त्योहारों का सिलसिला है, वरना इन दिनों में हमने और बड़े प्रोग्राम किए होते। और मुझे लगता है कि इसी हफ्ते में हमारे टॉप स्टार कंपेनर्स चार तारीख या पाँच तारीख से शुरू होंगे, जो लगातार सिलसिला बराबर सत्रह अठारह तारीख तक चलेगा।
अंदर से हंगामे की आवाज
एक आदमी था, हालांकि वो एक आदमी था, वो इनवाइट ही नहीं था, बट अब कार्यकर्ता है, इमोशनल है, उसने अपनी बात रखी, वो हमेशा रखता है, जब भी मैं आता हूँ हमेशा उसी तरह से रखता है। समझ ही नहीं आया वो क्या कह रहा था, मगर उसका आदत है, गला बड़ा है।
वहीं संवाद कार्यक्रम के हंगामेदार होने को लेकर पूछे गए सवाल पर कहा कि एक आदमी था, हालांकि उसे बुलाया नहीं गया, हालांकि वो कार्यकर्ता था, इमोशनल था, अपनी बात रखी, समझ में ही नहीं आया कि वो क्या कह रहा था। साथ ही गुलाम अहमद मीर ने कहा कि संगठन प्रभारी ने सभी को मुस्तैद होकर चुनाव में एकजुटता से लग जाने को कहा। इस चुनाव को जीतने के लिए सारे दिशा निर्देश संगठन प्रभारी ने दिए। पंजाब केसरी टीवी के लिए रांची से आशुतोष सिन्हा की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।